इतिहास जब पुराना हो जाता है तो लोग उसे पुरान कहते हैं हमारे पुरानों में प्राचीन भारत का इतिहास है युगों युगों से चली आ रही मनुश्य शिष्टी के कल्यान थे हर काल में किसी न किसी युग पुरुष ने जन लिया द्रेता युग में राम ने मर्यादा पुर्शोत्तम का संदेश दिया समाज के चरित्र का निर्मांग किया द्वापर युग में कृष्ण ने गीता के द्वारा कर्म का सिध्धान्त संजाया और धर्म की संस्थापना की पर समय चलते धर्म के नाम पर अधर्म बढ़ा असत्य अराजत्ता असमानता अश्प्रिश्यता अर्थसिद्धी और अंध्शद्धा का पाखंड चारों और फैलने लगा मनुष्य भैभीथो अज्ञान के अंधकार में भटकनी था इसी अंधकार को दूर करने पुनख एक युग पुरुष जन्म लेने वाला था और इस बार उस युग पुरुष का नाम था बुद्ध महा भारत युद्ध पश्चार कई युग बीच चुके थे उस महा युद्ध की परचाई ने भारत वर्ष को कई हिस्सों में बाट दिया था धाई हजार वर्ष पूर उत्तरपूर्व भारत में मगद और वैशाली के समीब एक संघ राज्य था कपिल वस्तु उस समय कपिल वस्तु पर शाह के कुल के पराक्रमी छत्री सूर्यवंशी राजाशुद्धुदन का शासन था झाल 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 को पाल लगता है कोई पुशी का संदेश है था लोशीका वरना ये गगंडोल क्यूं बचे एक और से आये राजा दूजी और से पंड़ोवी युद्ध हुआ रण में घमासान अंत में जीते जो थे दीर वो कौन है वी वो महराद शुद्धोदन चोटी महादेवी चोटी महादेवी हम तुझे ही आवाज देने वाले थे लसिका ये गगंडोल खुशी के समाचार है महादेवी महाराज शुद्धोधन पांडर भीलों की प्रजादी को युद्ध में पराजित कर कपिल वस्तों लोट रहे हैं इश्वन ने हमारी मनो कामना पूरी करते हैं क्या है समाचार महादेवी महामाया तक पहुंचा नहीं वो इस तरमें अपने कक्ष में नहीं है ठीक है तू गरीबो में अन्यदान का प्रबंध कर यह खुशी का समाचार हम स्वेम अपनी बड़ी बहन को देंगे संही पकड़ लिया थीदर बाक्की बच्चे कहा गे बच्चे को यह में अकेला हूँ कि यह क्या हो रहा हमें अम बैजाओं कि कहां अपनी माँ के पास कि अपने मुझे एक वचन दिया था ना वो तुम्हें बोली गया तो फिर बोलो कि बिना बोले मैं आपको जाने नहीं दूँगी कि बोलो बोलो ना पहले अपनी आखे तो बंद कीजिए कि मा मा कि मा जाए नहीं तुम्हें तुम्हें नहीं किया वितर श्रिंगार यह किसलिए यह गगंडों सुने नहीं तुम्हें हमाय समाचार लाई हैं महराज विजय होकर लौट रहे हैं पूरे कपल वस्तु में आनंद का गुलाल चाया है तुम्हें तो बड़ी खुशी की बात है तो तो जाकर उनके स्वागत की तियारी कर और आने पर इतने सेवा करना उनके इतने खुशी देना उन्हें कि युद् मुष्री के मौके पर पाच का चहरा नहीं देखते प्रचापने दीदी मेरा चहरा देखते ही संतान ना होने का मेरा ये दुख महाराज का दुख बन जाएका और मैं उनके दुख का कारण नहीं बनना चाहिए दीदी तुमने महाराज से मेरा विवा इसलिए ताकि महाराज को संतान सुख प्राफ्त हुआ और कपिल वस्तु को उसका उत्तराधिकार है कि इस चार वर्ष हो गए कि मैं भी महराज को संतान का सुख नहीं देपर तो पांच तो मैं भी हुई ना ना प्रजबती ना कि मैं अपनी आशक के मुझसे अश्युप सुनना नहीं चाहती और मैं भी तुमें इस हाल में नहीं देखना चाहती इस वक्त हम दोनों का कर्टल गए है कि हम मिल के महराज का स्वागत करें और उनकी खुशी को दोग न कर दें क्या चाते हो तुम बस इतना कि जब महराज आए तो तुम उनका स्वागत कूरे 16 शंगार के साथ करो और महराज बस तुम्हें ही देखते रह जाएं महराज की जाए! हराटी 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 हराटी, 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 हराटी क्या है आनुष दुर्नोदन? तुम हो तो अमंगल हो भी कैसे सकता है तुम ही हो जिसके कंधे पर में कपिल वस्तु का भार सौप कर ने संद है युद्ध पर जा सनता हूँ आए जू कि है आपको प्रवेश करने नहीं देंगे तुम मुझे प्रवेश क्यों नहीं करने दोगे परे आप मेरे लिए क्याल आए हैं वो दीजे सब भी हम आपको भी तरह आने देंगे मैं राजा ओकर सब से कर वसूल लेता हूँ और ये राजा देवदत मुझे कर ले रहा है ये रहा आपका उपहा आप मुझे जूद के पीना भीतर नहीं जा सकते मेरे तलवार और मुझे पर प्रहार ठीक ये पर अपरती चले महाराज की भाई महाराज की भाई बहुत पीड़ा हो रही है नहीं मामार ये पीड़ा उस पीड़ा के आगे कुछ नहीं जो भाग्य ने हमें दिया है कहने को तो सब कुछ है हमारे पास परन्तु देखा जाया तो कुछ भी नहीं दो बिया करने के पस्चार भी हम ने संतान है आपके दुख का कारण है इश्वर के यहां विलंभ है अंधकार नहीं कुल्गुरो वाचस्पती ने संदेशा भेजा है शीगरी ऐसा योगा आएगा जब सूर्य उतरायन में प्रवेश करेगा जंद्र करकलव में होगा शुक्रमीन राशी में होगा पुनर वसू नक्षत्र होगा यह वही नक्षत्र है जिस नक्षत्र में भगवान श्री राम का जन गुआ था इस योग में पुत्र का मिष्टी यग्य कराने से हमें हमारी प्रात्नाओं का फल अवश्य मिलेगा देव हम तो केवल आपकी गोद में अपने पुत्र को देखना चाहते है माया हुआ है हमारी कोट तो भरने से रही है कि तु देखियेगा कि शीगरी प्रजापती की गोट अभश्य किलकारीं से भर जाएगी देव ततास्तु बाव बावाया बाव लावा काथ जी पहलाने को उत्र क्या दिया महादेवी तो उससे खिलोना समझ बैठिया अरे महादेवी आप इस वक्त यहां वो हमें नेद नहीं आ रहे थी तो सुचा आप एकशन देवदद को देखाएं महादेवी बिलकुत की क्या मेरा देवदद आपका पुत्र ही तो है आथ हमेशा यही चाहती है कि देवदद आपके समय आपके मम्ता के आचल में ही रहे महादेवी आप यहां क्या कर रही हैं महाराज मैं समझती हो महादेवी की विता हो जाता ऐसा कपी खामी जो चीज नहीं होती उसकी इच्छा प्रबल हो जाती वैसे महाराज तीवदद आपका पत्र है ले जाए इसे ले अर पस्टा कि पार्बल बिलाए जाल जाए लिए ढ़ एसे ले खिवद आपके महाराज बान एप By कि यं कहERS अंग्ला कि महाराज के पास में बाद कि अच्छी नहीं लेफी मैं अपने पुतर से मिलना चाहता हूं जा तो वहादेवी के पास होता है या फिर महाराज के पास उस राद भी जब है नहीं उसे भेज़ आज नहीं तो कर देवत्त को महाराज की जगे चुले ले लिए नुवराज जो बना है और फिर कपल बस्तु का महाराज कि जप्छप में देवत्त को महाराज की साथ से हांसर बैठा देखती है मन सपने बुनने लगता है वो फिर सुनाई धीता है कि युवराज देवत्त की जेव कि युवराज देवत्त की जेव मन के पंशी पकड़ना छोड़ो मंख्ला कि जिस दिन महादेवी माया या प्रजापति दोनों में से किसी एक को संतान हो गई तो तुम्हारी सारी इच्छाएं धरी की धरी रह जाएंगे अगर देखो कि सपनों के पंच्छों को कैसे पकड़ लिया मैं यह उनके सपने थे और मेरा चाहर उन्हें संतान प्राभ हुना असंभव है अच्छाएं उसी असंभव को संभव बनाने पुल्गुरु वाचिस्पतिया उत्रकामिष्टी यग्य कराने के लिए पुत्रकामिष्टी यग्य ऐसे पुत्रकामिष्टी यग्य करने से अगर संभान प्राभ होने लगे और सारे संसार में आख लग जाएगे कामुका जी देवी इन पंचियों को पिंचरे में बन खर दो तेवदाद को तीर अंदाजी में कामाएके यूद्ध पंच्छी यूद्ध प्राइगें यूद्ध यूद्ध गर्वोजोनिमैजड अपुमाद बान इवेक्ष्थे अवेर जायता उत्त्रस्ते दशमाश्यास्वाः प्राजन सभी देवताओं और ग्रहों के बाद हम कुल देवता सूर्य देव का अवाहन करें सूर्य देवता अपने कुल की रक्षा हेतु अपनी केरणों पे सवार होकर इस कमल को खिलाएंगे आदि देवा नमस्तु व्यं प्रशीड महासरा दिवाकरा नमस्तु व्यं प्रभाकरा नमुस्तु थे साथ, साथ कमल के भूल का खिलना ये संकेत देता है कि आपको भागे खुलने वाला है राज है महाराज की एप हराज की एप हराज की इए आपति, और अपदी के कफ्ष में आ रहे हैं ते नहीं देव, हम चाहते हैं कि आज की अश्यू घ्रात्री, और आप महादेवी माया के साथ ही बिताने करूंतु महामाया चाहते है कि आज की रात्री अमारा मिलन हो तो प्रगति का संकेत कुछ और ही कह रहा है कि अम कुछ समझें नहीं कुछ दिन इस्त्रियों को अकेले ही बिताने होते हैं दे आप जाएं कल का सूरिक अपिलवस्तु में नहीं खुशिया लाएगा आपकी रात्री शूब हाँ, यहाँ, आपको तो रजापती के कक्षमे होना चाहिए चोटा मो बड़ी बात आपने महाराथ से जोट क्यूं कहा कि आप रच्सवला है क्योंकि हम चाहते हैं कि कपिलवस्तु का उत्रादिकारी दीदी की कोक से पैदा हो उनकी संतान इच्छा इतनी प्रबल है इस योग में भागय को भी विवश होना पड़ेगा ओश बात झाजय को भी विवश भी विवश कि बातविकारं को भी विवश होना प्रबल है कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो झाल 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 तो ये था वो स्वपन जो महाराणी महादेवी ने पुत्रकामिष्ट्र अग्यों के पश्चात देखा आदर्निया कुलगूर वाचस्पति एवन समस्त ब्राम्हन गण कृपा करके हमें ये बताए स्वपन का तात्पर ये क्या है आज़त ये स्वपन शुब है लाल कबल का खिलना इस पिजन का संकेत को अकास्ते सपेध हाति एरावद करण कार थे को बद्य व्यात्मा जर्म लेने वाली के है लाइन बद्यों माहदेवी कर्फ से का शुब हुआ का था ये पधाई हो अना ये पधाई हो महादेवी पधाई हो पधाई हो मारा ये तका दाए Noch टयाँ म्हादे वेरा पाल वेल मुरी कर देती है। मुराज बढ़ाई हो, बढ़ाई हो! बढ़ाई हो मुराज, बढ़ाई हो! दया जी ने खोश्टना कर दिये, भादेवी गर्व से है. अजी गही कपिल वस्तु को उसका उत्रादिकारी मिलेगा. बढ़ाई हो, बढ़ाई हो! ताजर एक और बात. इस योग में जन देने वाला, बहुत बड़ा योद्धा बनेगा. ऐसा ही होगा. हम तो केवल राजा बने, वो राजाओं का राजा होगा. महान योद्धा होगा. चक्रवर्ती समराठ होगा. जिसके लिए व्याकुल मनसब का, वहाया शुब समाचार. है कोई आने वाला जो, लाएगा खुशियों का संसार. अरे वो कौन है? कौन है भाई? बुझो, बुझो. वो कपिल वस्तु का, युवराज. पंची नहीं है, मंगला दीदी. यह थर्ष है, उल्हास है, इने मैं रेक्स कर रही है. देखो, ना, इने इसके बंधन से मुप्टी मिल गई और हमें हमारे चरवागिसे है. अज मैं इतनी आनंदित हूँ, इतनी आनंदित हूँ कि मैं अप्में ही रिक्र सकती. वह तो मैं देख रही हूँ कि आप कितनी आनंदित पो रही हैं. कि यसेति संतान महा। देवी माया को नहीं आपको एह होने वाली सच कहा मंगला धीदी यदि संतान मुझे वने वाली होती तो यहानंद आध hazards होता महादेवी माया को हो रही है इसलिए आनन दुगना हो गया है जिसका अधिकार है उसी की कोगफल रही है मगद फिर भी इस तरह आनन का प्रदशन करना अच्छा नहीं होता वो कहते हैं न इर्शा का विश्टो हवाओं में भी होता न जाने कौन वेगन करता सुन ले और अब तो जो अशुब द्रिष्टी डालेगा चेहरा उसी का काला होगा तुम्हारे चेहरे पर मेरा काजल था मंगला दीदी मेरे तो केवल कालों पर काचल था महादेवी प्रचापती पर मैं तो तुम्हें काचल फरे काले आंसूर लाओंगी बस एक और कि तो मेरी माहा है या बहन क्या करेगी मेरे लिए अब रिष्टा है तो करना तो होगा ही और वैसे भी तुम सब के साथ तो युवराज का केवल एक ही रिष्टा है पर मेरे साथ तो दो-दो हैं दो वो कैसे अब देखो मैं महराज की अर्धांग नी हूई यानी मारी बेहन अर्थात युवराज की मासी भी हुँ तो हुए न दो दो रिष्टे हुम् महादवी विदी समानो महा देवी, क्या हुआ? देज़द कंचे खेल रहा था. महा देवी का पैर फिसला. आप खीक तो है, महा देवी? इश्वर की कृपपार. नहीं, तो आज महा देवी की गोद सूनी हो जाती. गोद सूनी हो, शत्रूओंगी. महा देवी की तो बस गोद भराई होगी. क्यों दिदे? तथास्तु बोलो. मंगला दिदे? तथास्तु बोलो. तथास्तु. तथास्तु. आपने सेवक को बलाया? तुना है तू, लौशिका से ब्याह करना चाहता है. है ना? चाहने से कुछ नही होता मंजडे राजा. क्योंकि लौशिका के पिता तुस्से प्रती भेंट में तुर्मुद्राय मांग रहा है. जी. यह तेरे लिए है, गोपाद. बस तुझे मिरले एक छोटा सा कारी करना हो. ऐसी पतिया ढूरनी होगी जिसके रस्से मनुष्य की पृत्य हो जाए. कब तक पर तुसेन के यहां जड़ी पूटिया पीस्ता रहे है? मैं तो कहता हूँ इस पार अपने तुर्भागी को ही पीस्ता. उठा ले. उठा ले. मैंने तेरा कारे कर दिया, गोपाद. अब तू मेरा एक कारे करे. कुछी दिनों के बच्चाल, महादेवी माया की गोद भराई है. और इस अफसर को मैं छोड़ना नहीं चांगा. अज़ गोद भराई की दिन मुझे इतना ही करना होगा. इसनी दी तुझे ही महर. यह मैं नहीं बता सकता, लोशिका. तू मेरा मुझेखी गोपाल, यदी ना पताया तो. यदी बता दिया, तो तू मेरा मुझेखी. तो जीवित नहीं छोड़ेंगे मुझे. लेकिन क्या लोशिका? कब तक तू दासी बनके रहेगी? और कब तक मैं यह पत्तिया पीस्ता रहूंगा? पर महराज को पता चल गया तो? अब वो तुछ पर निरभर करता है, लोशिका. कि तू किस्ते जादास नहीं करती है. अपने कोपाल से, या फिर कपिल वस्तु के आने वाले उत्तरादी कानी जी. जो खीर महादेवी को खिलाए जाएगी, उसमें मुझे विश्मिलाना है. कुपाल सब्सक्राइब विभा के लिए कर रहा है, पर मैं महादेवी के साथ विश्वास भाद नहीं कर सकी. जानकर अंजान नहीं बन सकी. दोनों ने माल से भी अधिक्स में दिया है मुझे. लस्तिका, तो यहां क्या करी है? देवी, देवी मुझे आपसे एक अत्रेंद आवश्व बात करनी है. वो, तो महादेवी माया को. यहां कहना चाहती है? जी. तीक कुछ नहीं. ओ, मुकम करो दिवाचालम, पंगुम लंगलते गिरे. यत कृपातम हम बने. इसका साथ दूरी ये लॉशिता? क्या एक अप्टादी के साथ जीवन बिता पाएगी? उझे कोपाल को रोप नहीं होगा. महादेवी, आप तो आपको बच्चा समालना स्तीक नहीं होगा. यह सब आप इन्हें क्यों मता रही हैं? यह तो केवल युवराज को जन्म देंगी. पालूंगी मैं. महादेवी, आप से एक आभर्षक बात करनी है. लौशिक का, जो बात करनी है, बात में करनी. सेले जा, भगवान का ने वेदे लेया. पता नहीं है? महादेवी ने सवेरे से अंक रहने ही किया. जा? नहीं है? टुच। लुच। महादेवी प्रजापती, लीजिए. तेवतर, आओ महादेवी को प्रसाक्रहन करने दू. नहीं महादेवी, पहले मैं कीर खाऊंगा. तैक है, जि reminder, दो हम आपको खिलाते ही. चोलो मूखलो है. रहाँ बनायां माहादेवी कखिलाऊंगी. नहीं पहले मैं नहीं पहले मैं अच्छ ठीक ही. अजए दू रोख जाहिंगे, महादेवी. कुकुफ? कुकुफ? लाशिका! यह क्या कर रही हो? महादेभी इस खीर में विष मिला है खीर में विष? किसने मिला विष? किसने मिला विष? हम तुमसे बुच रहे हैं! अजिया करने विष? करना विष? बना में विष करना विष नहीं गुपाल जाल उने विष दिश सस्क्राइब तो ने ऐसा क्यों किया? भयाई आपने क्या किया? वोपाल का जीवित रहना आवश्चक था वही हमें असलिया अपरादी तक पॉंचा सकता था हमें शमा केजी कामारा किन्तु हमारे कुल पे कोई अशुप द्रिष्टी डाले ऐसे विक्ति को हम एक शण भी जीवित नहीं देख सकते एक शण भी नहीं आपके सनुच बहुत बढ़ी भूलक हमें शमा कर दीजा मा शमा कर दीजा मा शमा कर दीजा मा मा शमादी बहुत नहीं महादेवी आपसे एक बात कहने थी तुम्हें आग्या लेने की अवशक्ता नहीं है मंगला महादेवी महादेवी महाराज का जीवन संकटते है यह यह तुम क्या कह रही हो मंगला एकान पर यहां महाराज को किस से जंकट हो सकता है महादेवी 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 सुनाए जो संतान दसे महने के बात पैदा होती है यदि अपने पिता के घर पैदा हो तो पिता के जीवन पर भारी पड़ती है महादेवी महादेवी वह मैं ही थी जिसने आपका हात पकड़का आपको तेटा जाने से रुक आज मैं ही आपसे कह रही हूँ आपका यहां रहना उचित नहीं है आपी तो नहीं चाहेंगी कि महाराज या राज पर कोई भी सब कटा है अखिर अखिर अपने सुहाग और संतान की रख्षा करने के लिए ही दुस्तिक का चन्म होता है मादेवी कुछ भी हो जाए आप महाराज को मना लीजी हम कल सवेरी देवधा के लिए प्रस्थान करेंगे आप देवधा जाएंगी जरूर महादेवी परन्तूर बाफतस नहीं आएगी किसी ने सत्य कहा है स्त्रीहट बालहट और राजहट के आगे किसी के नहीं चलती और इस समय मुझ में वो तेनों हठ हैं है ना देव अब ही कहता हूं रुक जाओ और मैं कहती हूं जाने दीजी मेरा स्वास्थे भी अच्छा है और मन भी प्रसन है इसी कारण मैं और प्रजापती मातापिता से भी मिल लेंगे युब राज के जनम का समाचार मिलते ही आप भी चले आना देवधा कर देवधा प्रसनी सा बाव डेरिम अगासा कि अच्छा मुझे तुमने यहां रुखने का सुझाब दिया कि वर्ष्यों बार देखा इस लुम्बनी वन को पर संदर्ता आलोकी के जैसे इसे मानो घर्टी पर स्वर्ग सच कि देदी तुम चल करो शाल व्रक्ष के नीचे आराम करो मैं खाने का प्रबंद करती हुँ कि प्रजा देखो महादेली को क्या हो रहा है झार टूछ देखो वुकि आधू एद्ट सर्था नंदूर्था नंदू नंडू सर्था फाल थे आधू ढम नंदूर्था शीघन नंदूर्था शिरिया कितन आधू जनम लेने वारा दीदी, दीदी, तुम बस धीरे धरी डाल खामे रहना उससे कहा था कि वो आएगा अब वो आगे आए पदाई हो दीदी, पदाई हो पत्र हुआ है ए सामगर सुष्टी बदाई हो तझे जो तेरा स्री जनहात पर जनम ले रहा है क्या देख रहे हो मुनीवर? हारत वर्ष कपिलवस्तू लुम मेरी वन सुन्दर मन को छू लेने वारी दिव्या आत्मा ना सुन्दर बालक हमने पहले कभी नहीं देखा देखो दो कैसे मुस्तिर आ रहा है हराज देखेंगे तो कितने प्रसंद होंगे बड़ी प्रसंदता का उसर है नर्दत जो मैं उस काल में जीवित हूँ जिस काल में एक महान युद्पुष्ट ने जनम लिया है अब तु ही बता तेरी इस बीला को मैं किस नाम से बुकारू को अब तुम ही कहो दीबी युवराज को क्या कहके बुकारे सिथार बुद्ध बुद्ध आरम हो गई निर्वान प्रथा सुनों सुनों ये बुद्ध कथा सुनों झाल झाल